नमस्कार साथियों। साथियों एक आज एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक पर वीडियो लेकर हाजिर हैं हम, how to use Telegram. Telegram का प्रयोग कैसे करना है। तो ऑफलाइन और ऑनलाइन study में बहुत बहुत अंतर आ गया है। ऑफलाइन study में आपकी एक टेबल पे आपकी सारी की सारी क्या होती थी बच्चों, किताबें होती थी, ठीक है। सारी किताबें एक टेबल पे, सारी जो आपकी नोटबुक्स हैं वो एक टेबल पे, आपको पता है कौन सी किताब किसकी है, जब ज़रूरत हो तुरंत निकाला, तुरंत चैप्टर खोला, देख लिया, है ना। ये बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो ऑनलाइन study में बदल गई हैं, क्योंकि अभी आपकी बहुत सारी चीज़ें फ़ोन में होती हैं, ना कि आपके कहाँ पर बच्चों, टेबल पे। तो इन फ़ोन में रहने वाली चीज़ों को हम कैसे मैनेज करें, तो मैक्सिमम हम लोग यूज़ करते हैं टेलीग्राम। और टेलीग्राम एक बहुत महत्वपूर्ण साधन है अगर इसका सही से प्रयोग किया जाए। अगर सही प्रयोग नहीं किया तो इसका कोई नॉर्मल एक ऐप है, जैसे और जितनी भी ऐप होती हैं, लेकिन अगर सही से प्रयोग किया जाए, पाँच दस दिन में ज़्यादा से ज़्यादा हम इसके बेहतर यूज की आदत डाल सकते हैं। और एक बार आदत डल गई तो कितना फ़ायदा कर सकता है, इसी बारे में हम आज आप बात आपसे बात करेंगे, ठीक है। और जो बच्चे इसे फॉलो करेंगे अगले आने वाले दस पंद्रह दिनों में, उन्हें पता भी चलेगा कि किस तरह चीज़ें उनके लिए आसान होती चली गई हैं इसकी वजह से, ठीक है। चलो तो शुरुआत करते हैं बच्चों। सबसे पहले टेलीग्राम का यूज करना है, उसके बारे में हम आज बात करेंगे। तो सबसे पहले तो देखो, नोटिफिकेशन बंद रखना है। कोई भी ऐप हो, अगर वो आपको बार बार परेशान करती रहेगी तो आपकी study में क्या डालेगी, खलल तो डालेगी ही, ठीक है। यानी कि आपकी study को क्या करेगी, वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करेगी। तो पहला रूल ये होना चाहिए, चाहे वो कितने भी काम की चीज़ हो बच्चों, वो जो है ना, क्या होना चाहिए, उसका नोटिफिकेशन ऑफ होना चाहिए। आपके पास नोटिफिकेशन उसका हर वक्त ना आता रहे। ऐसा ना हो कि आप पढ़ने बैठे एक सवाल के बीच में हैं, तुरंत टू टू करके फ़ोन बज गया और आपको डिस्टर्ब कर दिया। तो वो चीज़ बताना फिर खतरनाक स्थिति में चली जाती है। इसमें खतरनाक स्थिति में टेलीग्राम देखने का समय निश्चित करना है, है ना। आपको रखना है ध्यान के दस मिनट पंद्रह मिनट। ये अगर मुझे कोई काम नहीं है टेलीग्राम से, तो अगर मान लो मुझे कुछ चीज़ सर्च नहीं करनी है उसमें, तो दस या पंद्रह मिनट दिन के जो है मुझे वो रखने हैं। और कोशिश करनी है वो तो ना तो दिन की बिल्कुल शुरुआत में हो और ना दिन की बिल्कुल अंत में, उसे बीच में कहीं ऐसा रख लो दस पंद्रह मिनट टेलीग्राम का, ठीक है। जो आपका क्या करे बच्चों, जो आपको थोड़ा सा टाइम पंद्रह मिनट देना भी पड़े, जो टाइम आप कहीं और यूज़ नहीं कर पा रहे हैं वहाँ पर उसे यूज कर सकते हैं, ठीक है। तीसरा है, <coughs> हर विषय के लिए अलग अलग प्राइवेट चैनल बना लें। अब देखो ये सबसे महत्वपूर्ण चीज है इसमें, प्राइवेट चैनल। टेलीग्राम में आप चैनल जैसे हमारा है करंट अफेयर्स का R W A current affairs, Telegram channel देखा है ना, तो उसमें आपको सारी चीज़ें मिलती हैं। लेकिन उसमें कई बच्चों की क्या क्वेरी आती है, सर हमें उस मंथ की नहीं मिली, क्या उस मंथ की हमें पीडीएफ नहीं मिली, हमें उस मंथ का आ, क्या है बच्चों वीडियो नहीं मिली, हमें वीकली रिवीजन नहीं मिला। बच्चों वो मिलना बहुत मुश्किल है। क्यों? क्योंकि उसमें 900 से ज़्यादा फाइलें हैं, 900 से ज़्यादा कैसे सर्च करोगे आप, कैसे सर्च करोगे? तो उस चैनल में कई बार मिलना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इसलिए आपको अपने प्राइवेट चैनल बनाने हैं, और वो प्राइवेट चैनल बनते कैसे हैं ये मैं आपको बताता हूँ, जिसे नहीं पता है, जिसे पता है कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ये आपका खुलते ही इंटरफेस आता है ना, ये वाला इंटरफेस आता है बच्चों जब आप टेलीग्राम को खोलते हैं, आता है नहीं आता है? जल्दी से एक बार थम्स अप करो जिन्हें पता है कि हाँ यही आता है। इसमें यहाँ एक निशान है, ये दिख रहा है, ये <laughs> ये कलम का सा जो निशान है, पेन का सा जो निशान है बच्चों, इस पे आपको क्लिक करना है। क्या करना है? इस पे करना है बच्चों आपको क्लिक। इसे क्लिक करने के बाद आएगा option new channel. New channel में आप यहाँ नाम डाल दोगे, और अगर कोई फोटो लगाना है तो फोटो भी लगा सकते हो, ठीक है। न्यू चैनल में यहाँ पे आपने नाम डाल दिया, ये जो स्पेस आया है कोई फोटो लगाना है तो फोटो भी लगा दो। अब इधर राइट साइड में आपको आएगा, जब इसे आप आगे बढ़ाओगे, जब यहाँ से आप इसे आगे बढ़ाओगे ना इस तरह, ये वाले आइकन से इसे आगे बढ़ाओगे तो आएगा पब्लिक चैनल या प्राइवेट चैनल। पब्लिक चैनल कैसा होता है, जैसे R W A current affairs है, कोई भी उसे ढूंढना चाहे तो वो मिल जाएगा, कोई भी ज्वाइन करना चाहे उसे ज्वाइन कर लेगा, कोई भी उसकी पीडीएफ और <laughs> वीडियो देखना चाहे देख सकता है। एक प्राइवेट चैनल है जिसे केवल और केवल आप देख सकते हो। कौन देख सकता है बच्चों? केवल और केवल आप जिसे देख सकते हो, ये वो प्राइवेट चैनल है। तो इस तरह आपको पहला चैनल बना लेना है, कौन सा? मैथ्स। दूसरा बना लिया <laughs> रीजनिंग का, तीसरा बना लिया आपने किसका बच्चों? कंप्यूटर है तो कंप्यूटर का बना लिया। और जो जीएस के सब्जेक्ट हैं उनका अलग अलग भी बना लो। कौन सा हमें कॉपी थोड़ी खरीदनी पड़ रही है? कॉपी नहीं खरीदनी पड़ रही बच्चों। अब नाम से कैसे बनाना चाहिए ये? देखो ये इस तरह से नाम से बनाना चाहिए, जैसे आपको जीएस बनाना है और आपका नाम है अरुण, तो आप लिखो अरुण जीएस, अरुण मैथ्स, ठीक है, अरुण कंप्यूटर। जब आप इस तरह चैनल बनाएंगे ना, जब भी अगर वो चैनल नीचे भी चला गया है कहीं किसी वजह से, और चीज़ें आ गई और मैसेज आ गए और कुछ भी आ गया, तो वो आप अरुण अपना नाम सर्च करोगे, चाहे कुछ और भूल भी जाओ, लेकिन अरुण तो आपको याद रहेगा। अरुण जैसे ही सर्च करोगे सबसे पहले आपके अरुण वाले चैनल आ जाएंगे। कौन से चैनल आ जाएंगे बच्चों? सबसे पहले अरुण वाले चैनल आ जाएंगे। और पांच चैनल तो आप पिन भी कर सकते हो। पिन का मतलब है वो हमेशा ऊपर ही रहेंगे।
पाँच चैनल कोई से भी आप पिन करोगे तो वो हमेशा ऊपर ही रहेंगे। तो आप मैथ्स का कर लीजिए, रीजनिंग का कर लीजिए, जीएस के जो सबसे महत्वपूर्ण दो विषय लगते हैं उनका कर लीजिए। ये चैनल बना लिया, यहाँ तक तो आपका काम है ये बनाने का बच्चों, ठीक है। ये चैनल बनाने के बाद हमें क्या करना है, अब असली काम शुरू होता है इसके बाद ही बच्चों, है ना। ये चैनल आपने बना लिया, अब है काम। अब तक तो हम बात कर रहे थे बस कि कैसे कर रहे हैं, टेलीग्राम का यूज कैसे करना है। <coughs> अगर आपने कोई क्लास मिस कर दी, आज आप सुबह की क्लास करंट अफेयर की नहीं ले पाए, क्यों? क्योंकि सुबह सुबह माता जी ने बोला कि एक बार जंगल पे चला जा भाई, पानी जा रहा है खेत में और उसको देखिया, या कोई और काम बता दिया। किसी दिन आप शाम की नहीं देख के देख पाए, कहीं शादी में जाना पड़ा, किसी की कन्यादान के लिए जाना पड़ा, कहीं भी जाना पड़ा, नहीं कोई क्लास मिस कर दी। अब उस क्लास को अब क्या करोगे आप बच्चों, वो क्लास धीरे धीरे ना वो चली जाएगी, एक तरह से आपसे खोई जाएगी, आपको पता ही नहीं रहेगा, ध्यान ही नहीं रहेगा दो तीन दिन में कि मैंने कोई मिस कर दी है। मंडे को ही मिस कर दी तो आपको एक्स्ट्रा टाइम तो संडे को ही मिलता है, हो सकता है आप उसे संडे में ही देखो। तो आप उस क्लास का लिंक उस चैनल पर फॉरवर्ड कर देंगे, जैसे भी कोई मैसेज व्हाट्सएप से फॉरवर्ड करते हैं ना, वैसे ही टेलीग्राम से भी फॉरवर्ड होता है, ठीक है बच्चों। क्या होता है बच्चों, ये टेलीग्राम से भी हो जाएगा, उस पर फॉरवर्ड कर दिया। अब फॉरवर्ड करने से क्या होगा, आपको याद रहेगा। जब भी आप मैथ्स का चैनल खोलोगे उसे, उसमें दो या तीन वीडियो है कि ये वीडियो मैंने नहीं देखी, आपको ध्यान आएगा और आप उसको क्या करेंगे बच्चों, आप उसे देखने लग जाएँगे। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि अगर आपने वो फॉरवर्ड नहीं की और आपको याद भी है, अब टाइम लगेगा ढूँढने में, कहाँ है कहाँ है। जैसे व्हाट्सएप में ना आपको पता है तुरंत इस नाम से देखना है, इस चैनल में देखना है, मैथ्स की वीडियो थी तो मैथ्स पे मिलेगी अरुण मैथ्स, जाके सीधे सीधे कहाँ पे बच्चों, वहीं पे खुल जाएगा जहाँ आप खोल रहे थे। इस टेलीग्राम का एक फ़ायदा ये भी होता है, मान लो टेलीग्राम से आप कोई पीडीएफ देख रहे थे और टेलीग्राम मान लो टेलीग्राम में 50 मैसेज हैं और वो 25 नंबर पे थी बच्चों, किस पे थी, 25 पे। तो टेलीग्राम को जब आप बंद भी कर दोगे और दोबारा खोलोगे उस चैनल को, तो वो उसी मैसेज से खुलेगा जो कि व्हाट्सएप वगैरह में नहीं खुलता है। तो यानी कि उसी फिर से दोबारा नहीं ढूंढना है उसको, उस मैसेज को आपने उस पीडीएफ को देखा था उसी पे वो दोबारा खुलेगा, वहीं जाके आप दोबारा उसे देख सकते हो, सीधा उसी पीडीएफ पे जाके क्लिक होके खुलेगा बच्चों। <coughs> तो ये फायदा होगा इससे। तो एक जब भी आपको टाइम मिलेगा आप देख लोगे। तो एक तो वीडियो की बात हो गई, कोई सी भी वीडियो है बच्चों, छोटी छोटी बातें हैं लेकिन काम बहुत आएँगी। मैं इस तरह से यूज करता हूं बच्चों और बहुत बेनिफिट इस टेलीग्राम का होता भी है, ठीक है। दूसरा, कोई आपको बहुत महत्वपूर्ण क्लास लगे, आपको लगा भाई ये तो मैथ्स की जो क्लास है आज इतनी इंपॉर्टेंट है और ये ना मुझे इतनी ज़्यादा आती भी नहीं है, इसे तो मुझे बार बार देखना पड़ेगा, बार बार देखना पड़ेगा, उसे भी फॉरवर्ड कर लो। उसे भी ऐसा नहीं है हर क्लास को ही फॉरवर्ड कर लो आप।
तो फिर फ़ायदा क्या होगा? ऐसे तो सारी क्लास एप्लीकेशन में पड़ी है, सारी क्लास यूट्यूब पे पड़ी है, उस क्लास को भी फॉरवर्ड कर लो। यानी लिमिटेड चीज़ें करनी है आपको जो बहुत महत्वपूर्ण है, जो सच में आपके काम आएंगी। इकट्ठी नहीं करनी भीड़। ऐसा नहीं है कि हफ्ते में छः क्लास छोड़ दो और कहो सारी फॉरवर्ड कर लेता हूँ बाद में देख लूंगा, फिर थोड़ी टाइम मिलेगा। कोई कोई क्लास जो आपकी रह जाती है वो आपको इस तरह से यूज करनी है, हर क्लास को फॉरवर्ड आपको नहीं करना है। तो दोनों तरह की क्लास आपने फॉरवर्ड कर ली है ना, दोनों तरह की। लास्ट में बताऊंगा इसका सबसे बड़ा फायदा, वीडियो के लास्ट में सबसे बड़ा फायदा बच्चों। अब जब आप देख लो ना, अब मान लो आपने वो वीडियो फॉरवर्ड की थी कि मुझे एक दो बार और देखनी है, फिर आपने वो देख ली। देखने के बाद आपको क्या करना है, उसका लिंक वहां से डिलीट कर देना है। उस मैसेज को दबा के रखोगे वो सेलेक्ट हो जाएगा, ऊपर डिलीट लिखा आएगा, डिलीट कर दो। क्यों? क्योंकि वहां बस वही रखना है जो आपके और ज्यादा काम का है, जो आपको बार बार करना है। इसलिए अगर आपने कुछ जो है ऐसी चीज भेज दी है कि जिसे मैं बाद में देखूंगा, उसके बाद आपने वो देख लिया, तो फिर उसे वहां पे नहीं रखना है। अगर वहीं रखी रहेगी तो फिर वो हमारा पर्पज ही फेल हो जाएगा। फिर धीरे धीरे करके उसमें बीस वीडियो हो जाएंगी। बीस वीडियो नहीं, हमें तो दो तीन वीडियो ऐसी रखनी है जो हमें तुरंत खोलें और तुरंत हमें क्या है बच्चों, उसे टाइम बचाना। बेसिकली जो फंडा है ना वो है टाइम बचाने वाला। कौन सा है बच्चों? टाइम बचाने वाला है, ठीक है। अब इस चैनल पर बहुत ज़्यादा वीडियो इकट्ठी करनी नहीं है और ढूंढने में हो जाएगी आपको आसानी, ठीक है। चलो पीडीएफ की बात भी है, महत्वपूर्ण पीडीएफ आपको पता है कि जो इंपॉर्टेंट पीडीएफ है कई बार मिलती नहीं है आपको, है ना। या आपको क्या करना पड़ता है, आपको सर्च करना पड़ता है ऐप में जाके कि कौन सी क्लास थी मेरी, वो क्लास पता नहीं वो तो कौन सी क्लास है। आप क्या करोगे, आप उस पीडीएफ को सेलेक्ट करके आपने क्या कर दिया, टेलीग्राम में सेंड कर दिया। उसके नीचे उसका नाम और लिख दो, उसके नीचे आप उसका नाम और लिख दो। मान लो पहला था बच्चों <laughs> जैसे बैंकिंग की पीडीएफ थी, आपने पीडीएफ सेंड की और फिर नीचे लिख दिया बैंकिंग, क्या लिख दी, बैंकिंग, ये लिख दी। तो बच्चों बहुत सारी पीडीएफ उसमें हो जाएंगी चैनल में, मान लो बीस हो गई, तीस हो गई, चालीस हो गई। तो आपको क्या करना है, जब भी आपको बैंकिंग की पीडीएफ चाहिए बस सिंपल चैनल पे जाओ, ऊपर सर्च लिखो और बैंकिंग लिखो, तुरंत वही पीडीएफ जो है वो मैसेज आ जाएगा। पीडीएफ नहीं आएगी तो मैसेज आएगा आएगा और मैसेज से तुरंत ऊपर क्या है, आपकी पीडीएफ है, ठीक है। तो ये क्या होगा, आपको सर्च करने में बहुत मदद मिलेगी। तो मैं <coughs> कई बार मेरे साथ ऐसा हुआ कि मैंने एनसीईआरटी जो है सारी की सारी डाउनलोड की, किसी पेन ड्राइव में डालनी, कहीं और डालनी, हुआ क्या तो गलती से डिलीट हो गई। क्या हो गई, डिलीट हो गई। मैंने अपने बनाए एनसीईआरटी के चैनल नाम से, है ना, Sonveer NCERT economy, Sonveer NCERT ज्योग्राफी, मैंने उस पर वो कर दिए क्या, फॉरवर्ड। अब वो दो साल, तीन साल, पाँच साल, दस साल जब तक मैं खुद डिलीट नहीं करूंगा तब तक वो क्या है, मुझे दोबारा भेजने की ज़रूरत नहीं है, दोबारा परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो उसका इतना बेनिफिट हुआ तो मैंने सोचा क्यों ना आपको भी ये थोड़ा सा बता दिया जाए बच्चों, ठीक है। चलो, तो वीडियो के साथ नाम टाइप करेंगे तो फिर जब सर्च करेंगे तो नाम आ जाएगा, नाम के ऊपर वो वीडियो आ जाएगी, तो ये हो जाएगा आपके लिए और भी आसान। क्या हो जाएगा बच्चों, और भी आसान हो जाएगा, ठीक है। चलो, और अगर करंट अफेयर की बात करें तो पीडीएफ रोज की मत भेजो, आपको पता है वीकली में सारे के सारे सवाल शामिल होंगे। मंथली में तो कुछ जो ज़रूरी सवाल हमें नहीं लगते मंथ में हम घटा भी देते हैं, लेकिन वीकली में तो सारे के सारे सवाल शामिल होते हैं। आप वीकली पीडीएफ भेजना शुरू करो, केवल कौन सा, वीकली। और आप जो है जो वीकली करोगे ना, तो जैसे अब दिसंबर की शुरू हुई तो ऊपर मैसेज डाल दो दिसंबर 2023 पीडीएफ, ठीक है। तो आप जब भी दिसंबर की कोई पीडीएफ देखना चाहेंगे आप सर्च करोगे दिसंबर, तो दिसंबर से ही शुरू दिखाएगा वो, ठीक है। फिर नीचे उसके सारी की सारी पीडीएफ आपको मिलनी शुरू हो जाएंगी। अब जो सबसे महत्वपूर्ण इसमें एक चीज़ है कि आप क्विज देखते हो, कौन कौन है जिन्होंने क्विज अटेम्प्ट किए हैं, बताओ मुझे एक बार। बच्चों बहुत सारे ग्रुप ऐड हो गए हैं, तो आप उस ग्रुप को सर्च करो, जहां ज्वाइन आता है ना वहां से दोबारा उसी पे दबा दो, तो वो आप आ, मतलब आप लीव कर जाओगे उस ग्रुप को, है ना, लीव कर जाओगे। क्विज अटेम्प्ट करते हो आप लोग, क्विज का कैसे है देखो, अब आपने क्विज अटेम्प्ट कर लिया, मैंने करंट अफेयर के चैनल पे जैसे दस क्विज डाले, आपको पांच सवाल बहुत अच्छे से पता थे, आपने पांचों सवाल क्या किए, आपने पांचों सवाल कर दिए, ठीक है। <coughs> पांच सवाल आपको ठीक से पता नहीं थे, आपके वो कुछ गलत हो गए, कुछ तुक्के से सही भी हो गए, लेकिन आपको कॉन्फिडेंस तो नहीं था, आपने कर दिए बेशक, कॉन्फिडेंस आपको बिल्कुल भी नहीं था कि सही हो भी जाएगा या नहीं होगा। ऐसे में क्या होता है बच्चों, क्विज जो है हम एक बार देखते हैं, फिर नीचे इतने सारे मैसेज आ जाते हैं कि फिर हम उन्हें दोबारा देख ही नहीं पाते। जो सवाल आपके गलत हुए हों या जिनमें आपका कॉन्फिडेंस ना हो, जो भी क्विज, जो क्विज आपका मान लो एक क्विज नंबर एक है, है ना, एक है, तीन है, ये दो क्विज हैं आपके गलत हो गए, इन दोनों को आप फॉरवर्ड कर लो अपना एक क्विज का चैनल बना के। जैसे मैंने बताया था अरुण क्विज, तो चाहे वो किसी भी चैनल पे क्विज आपने देखा हो, आपको लगा महत्वपूर्ण सवाल है, मुझे आता नहीं है, या आता भी है तो अभी पूरी तरीके से नहीं आता, कॉन्फिडेंस नहीं है, उसको उसमें सेंड करते चले जाओ। उसको केवल उन सवालों को जिसमें आप कंफ्यूज हैं या जो आपको सही से नहीं आते या जो आपके गलती हो गए, उनको सेंड करते चले जाओ। <coughs> क्योंकि आपने एक बार तो देख लिया, वो एक बार में याद हो जाती हैं क्या चीज़ें, एक बार में नहीं होती। अब आपको क्या करना है, आपको रोजाना पाँच मिनट उन क्विज पे देने हैं। मान लो आपके एक महीने के क्विज इकट्ठे हो गए, अब एक महीने के क्विज इकट्ठे हो गए, आप सबसे ऊपर चले जाओ चैनल में, आप दोबारा से उन्हें देखना शुरू करो। आज मान लो दस मैसेज देख लिए, ठीक है, दस देखे आपने, देखा कि दस में से अब आपको दो तो बिल्कुल याद हो गए हैं, तो बिल्कुल याद हो गए, जो याद होते चले जाएं उनको डिलीट करते चले जाओ।
जो याद होते चले जाएं उनको डिलीट करते चले जाओ, जिनमें अभी भी कंफ्यूजन है उन्हें रखते चले जाओ, उन्हें और फिर पढ़ना और पढ़ना और पढ़ना। यानी उसमें क्या होगा, जो सवाल आपको आते चले जाएंगे वो डिलीट होते चले जाएंगे, यानी वो ख़त्म, और जो आपको नहीं आते केवल उनका रिवीजन करना रह जाएगा। धीरे धीरे करके ना वो आपके ज़्यादातर सवाल डिलीट हो जाएंगे और आपको वो सवाल दोबारा नहीं पढ़ना पड़ेगा जो आपको पहले से ही आता है। अब मान लो आर डब्ल्यू करंट अफेयर्स में आज आप क्विज करने गए और आपने दस देखे, पांच ठीक थे, अगर आप रिवीजन भी करना चाहोगे ना तो क्या करना पड़ेगा, दस के दस का ही रिवीजन करना पड़ेगा, क्योंकि आप वहां से डिलीट नहीं कर सकते। वो आपके हाथ की बात नहीं है, वो मैं डिलीट करूंगा या तो या तो चैनल डिलीट करेगा, लेकिन आप डिलीट नहीं कर सकते। यहाँ आपकी मर्जी का है, आपने पचास सवाल भेज दिए, दो दिन रिवीजन किया, पचास में से पच्चीस आपको याद हो गए, उन पच्चीस को हटाओ, डिलीट करो। क्यों? क्योंकि रिवीजन को हमें उसी रिवीजन का टाइम हमें उसी को देना है जो हमें नहीं आता है, है ना। जो हमें आ गया है उसे तो हटाते चले जाओ, हटाते चले जाओ। ये जो है ये बच्चों आपको इस तरह से जो क्विज है ना इसका यूज आपको हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है ना। ये मैंने बता दिया था बच्चों करंट अफेयर की पीडीएफ वीकली, और ये तो जब भी वक्त मिले उन्हें बार बार पढ़ना है। आप फ्री हैं, बस में जा रहे हो कहीं, कॉलेज जा रहे हो कहीं, कॉलेज में बैठे हो लाइब्रेरी में, है ना, कहीं और बैठे हो, फ़ोन आप चलाते हो, फ़ोन चलाए बिना तो आप मानोगे नहीं, चलाना है ना तो यूट्यूब की जगह ना उसे चलाओ, उस क्विज़ को चलाओ, क्योंकि वो क्विज़ तो आपको ऐसा है कि दस सेकंड में एक सवाल पढ़ लिया तो वो क्लियर है ना। और कोई चीज़ तो आप लाइब्रेरी में बैठ के पढ़ नहीं सकते, वीडियो तो देख नहीं सकते। क्यों? वीडियो देखोगे अगर काम की देखोगे तो आधी पल्ले पड़ेगी आधी नहीं, लेकिन दस सेकंड का भी टाइम मिल गया तो एक सवाल तो दोहरा ही सकते हो, एक क्वेश्चन तो आप रिपीट कर ही सकते हो, उसे तो रिवीजन कर ही सकते हो। तो इस तरह से आपको क्विज जो है ना ये सबसे ज़्यादा क्विज में ही मदद करेगा, क्योंकि वो क्विज जो है कभी-कभी सीधे फंसते हैं। हर चैनल यही चाहता है कि इंपॉर्टेंट, सबसे बड़ी बात है कि आपको हर चैनल पे अलग-अलग जाकर रिवीजन नहीं करना पड़ेगा, आपको जो भी सवाल जहां का अच्छा लगे उसे आप ले आओ, ठीक है। क्या करोगे, उसे आप ले आओगे बच्चों, ठीक है। तो जब भी वक्त मिले उन्हें बार-बार पढ़ना है, पूरी तरह आ जाएं तब उसे आप डिलीट कर सकते हैं बच्चों, ठीक है। टेलीग्राम चैनल हमारे आर डब्ल्यू ए करंट अफेयर्स और Rojgar विद Ankit हैं, इन पे भी बच्चों क्विज डलते रहते हैं टाइम टू टाइम, तो आपको ये भी देखने हैं, ठीक है। ये सवाल, ये जो आपको इससे संबंधित कोई भी अगर कंफ्यूजन हो तो आप मुझे अपना सवाल डाल सकते हो किसमें, कमेंट बॉक्स में। जल्दी से बताओ अगर किसी का कोई सवाल है तो, अभी जल्दी से बताओ कोई सवाल है तो। मैथ्स और रीजनिंग वाले भैया के क्लियर होना चाहिए, वैसे बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, मैंने कोशिश की है उसी तरह से बताने की।
डीएल नहीं बच्चों, दिल्ली पुलिस में डीएल मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको, अभी तक फिजिकल पे माँगता था, फिर भी आप कोशिश करो कि फॉर्म आए उससे पहले ही बनवा लो, ज़्यादा अच्छा है। हाँ बच्चों, ऐप में कुछ इश्यू था, अगर अभी नहीं हुआ है तो हो जाएगा, लगी हुई है पूरी टीम। और बच्चों टेक्नोलॉजी की अपनी एक हद है ना, या नासा कोई बनाता है ना, नासा बनाता है एक रॉकेट और वो भी फेल हो जाता है कभी कभी, तो हम तो फिर नॉर्मली इंसान है ना। जीके के लिए शाम की भी बच्चों, शाम की क्लास जिनका एग्जाम नज़दीक आता है वो तो ज़रूर ले लिया करो, जिनका अगले दो तीन महीने में एग्जाम है वो ज़रूर ले लिया करो शाम की। वैकेंसी बच्चों शायद Ankit सर बताएंगे, एमटीएस की वैकेंसी आने का तो है, आएगी एमटीएस की वैकेंसी। बच्चों बिहार पुलिस का टेस्ट सीरीज आप डाल दीजिए, इस वीडियो से अलग जो भी आपका सवाल है आप डाल दीजिए, मैं उसे हमारा जो ग्रुप है ना वर्किंग ग्रुप जिसमें हम सारे टीचर्स वगैरह हैं उसमें मैं फॉरवर्ड कर दूंगा वो, ठीक है। डीपी के लिए शाम की क्लास अभी ना, अभी नहीं लेना चाहते तो ना भी लो, लेकिन शाम को कभी-कभी कुछ ऐसी क्लास चलती है जैसे संसद की चले, जैसे ग्रैंड स्लैम की चले, तो वैसी ले लिया करो, क्योंकि वो क्लास तो आपको ना अगले एक साल तक काम आएगी। बच्चों अभी करंट अफेयर की बुक लॉन्च अभी नहीं कर सकते हैं, अगर करेंगे तो हम सिक्स मंथली करेंगे, अभी फ़िलहाल टाइम की थोड़ा सा इशू है, करेंगे तो सिक्स मंथली, हर मंथ का अभी नहीं हम कर सकते हैं, ठीक है। क्लियर है इससे संबंधित? तो सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट भी बनवा लो आप, अगर ओबीसी सर्टिफिकेट आपको लेना है तो आप बनवा लो, अगर एग्जाम में भरना है ना तो बनवा लो, पेपर से थोड़ा बहुत इससे पहले ही भर, जो फॉर्म है ना उससे पहले ही बनवा लो, उससे पहला ही ठीक है। बच्चों कोई और सवाल हो आपका तो एक बार मुझे आप कर देना, क्या एक बार इस पर ऑफलाइन कमेंट कर देना, मैं आपके सारे कमेंट्स का जवाब ज़रूर दूंगा। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।